हे गाइस, आपका स्वागत है टारगेट Sarkari Naukri चैनल पर। मैं हर्षद अली। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश शिक्षक भर्ती के बारे में, और ये भर्ती अपने आप में बड़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए, आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो लोग इस चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको समय से मिल सकें। उत्तर प्रदेश में अगर आप देखें तो एक बड़े स्तर पर शिक्षक भर्तियों की तैयारी अभ्यर्थी करते हैं और अंतिम बार जो एक बड़ी भर्ती हमें देखने को मिली थी उसमें एक LT Grade शिक्षक भर्ती थी जो कि वर्ष 2018 में जिसका नोटिफिकेशन आया था दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों के लिए आवेदन मांगे गए थे। और उसमें अगर आप देखें तो उसमें भी कई पद जो है उसमें बहुत सारे पद थे रिक्त रह गए थे उसमें। तो 2018 के बाद से अब फिर LT Grade के पदों पर भर्तियां आ रही हैं आपके लिए। और उसके अगले ही वर्ष हमें देखने को मिली थी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती 2019 में। और उस, उसके बाद से भी अगर आप देखें तो कोई भी प्राथमिक के लिए कोई भी बड़ी शिक्षक भर्ती देखने को नहीं मिली, जबकि उसमें भी सत्रह हज़ार पद उसमें भी रिक्त थे। तो आपके लिए LT Grade की जो शिक्षक भर्ती है वो वर्ष 2018 के बाद से ही उसके पद रिक्त पड़े हुए हैं और बाकी और पदों का भी अधियाचन मिला है। इसके अलावा आपकी प्राथमिक शिक्षक भर्ती अभी पेंडिंग है, पूरे रिक्त पद पड़े हैं उसमें अभी भी। लेकिन हम इसमें बात करेंगे LT Grade शिक्षक भर्ती की। तो जो राजकीय विद्यालय हैं उनमें चार साल से वर्ष 2018 से ही अभी तक अगर, अगर आप देखें तो सहायक अध्यापक के पद खाली पड़े हुए हैं, क्योंकि प्रदेश में राजकीय विद्यालयों में जो 2018 की LT Grade की भर्ती हुई थी उसके बाद में कोई भी भर्ती नहीं आई है। प्रदेश के राजकीय विद्यालयों में सहायक अध्यापक यानी LT Grade शिक्षक भर्ती के जो है 5000 से अधिक पद चार वर्षों से खाली पड़े हुए हैं अभी तक। और इसकी परीक्षा आप जानते हैं उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करवाता है। तो यूपीपीएससी ने इन पदों पर भर्ती के लिए रिक्त पदों का अधियाचन मिल चुका है, यानी कितने पद रिक्त हैं ये भी डेटा आ चुका है। और अभ्यर्थियों को नई भर्ती के लिए विज्ञापन जारी होने का इंतज़ार अभी है। आयोग ने वर्ष 2018 में LT Grade शिक्षक भर्ती के पदों पर भर्ती की थी और जिसके बाद में कोई भी नया विज्ञापन 18 के बाद से नहीं आया है। आयोग को LT Grade शिक्षक के 5418 रिक्त पदों का अधियाचन मिल चुका है, यानी आपके लिए जो नई LT Grade शिक्षक भर्ती आएगी उसमें 5418 पद होंगे और ये अलग-अलग विषयों के लिए होंगे। ये टीजीटी स्तर की ये परीक्षा होती है आपकी, जिसमें आपको पिछली बार जो पेपर हुआ था उसमें 30 अंक की जीएस पूछी थी और 120 क्वेश्चंस आपसे जो है मुख्य विषय के पूछे गए थे।
तो इसमें जो आप अगर ये सोच रहे हो कि साल 2022 का जो पेट है, पेट का स्कोर इसमें लगेगा, तो पेट का स्कोर इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। हो सकता है इसकी अलग स्टेज बना दी जाए। प्रारंभिक परीक्षा पहले ये एक सिंगल ही पेपर था 150 अंक का, 150 प्रश्नों का, लेकिन अगर आप देखें हो सकता है कि इसको प्रीलिम्स और मेंस एग्ज़ाम में जो है बाइफरकेट करके दो पेपर आपसे ले ली जाएं, जिसमें हो सकता है कि एक में एक पेपर में आपको जीएस का पेपर देना हो और दूसरा जो पेपर आपका होगा वो मुख्य विषय का होगा। लेकिन पिछली बार का जो है था सिंगल ही पेपर था, सिंगल पेपर देने के बाद में ही आप इसमें सिलेक्शन पा गए थे, या आपने पेपर दिया था ये वाला जिसमें आपका सिलेक्शन नहीं हुआ। तो जो टीजीटी के लिए आपने तैयारी की थी अभी तक, वो तैयारी इसमें बड़ा अहम रोल निभाएगी। टीजीटी के लिए जो विषय आपने मुख्य विषय है आपका, तो वो विषय की तैयारी यहाँ बहुत मदद करेगी आपको, जो 120 अंक या जो आपका मेन कोर सब्जेक्ट होगा उसके लिए। तो इसमें अलग-अलग वर्ग भी हैं, तो पुरुष वर्ग के लिए इसमें जो है अगर आप देखें तो पुरुष वर्ग के 3341 पद हैं और महिला वर्ग के 2077 पद शामिल किए गए हैं। लगभग लगभग आप कह सकते हैं कि काफ़ी पद हैं अगर देखें दोनों में ही, क्योंकि अभी कोई भर्ती टीजीटी पीजीटी के बाद अगर लग रही है तो एक इसके बारे में हमने अभी दो दिन पहले भी चर्चा की थी कि LT Grade की और खंड शिक्षा अधिकारी की भर्ती आपको बताया था हमने, ठीक है ये। और एक और भर्ती आपके लिए आ चुकी है, वो कनिष्ठ सहायक की भर्ती है, 1200 कुछ पदों के लिए है उत्तर प्रदेश में, जिन्होंने पेट 2021 दिया हुआ है वो लोग उसमें आवेदन कर पाएंगे, दिसंबर से आवेदन शुरू होंगे। तो आयोग को महीनों पहले ही ये अधियाचन मिला है, लेकिन समकक्ष अर्हता पर स्थिति अभी तक स्पष्ट नहीं होने की वजह से भर्ती शुरू नहीं हो पा रही है। देखिए विषयों की जो एलिजिबिलिटी है कि कौन-कौन आवेदन कर पाएंगे, किस विषय से आपको जो है जो आपकी वरीयता है, आप कहेंगे जो आपकी शैक्षणिक योग्यता है वो अभी तक निर्धारित इसमें नहीं की गई आयोग के द्वारा, जिसकी वजह से इसमें अभी विलंब हो रहा है। लेकिन फिर भी ये भर्ती आपके लिए आएगी, इसके लिए तो हमने आपको पहले बताया था, इसलिए आपसे एक बात कही थी कि टीजीटी की परीक्षा जो आपकी रहेगी उसकी तैयारी आप बहुत अच्छे से करके रखिए, क्योंकि उसी से आप कनेक्ट कर पाएंगे सहायक अध्यापक की। ये होती है आपकी टीजीटी स्तर की परीक्षा LT Grade वाली, तो उसमें बहुत हेल्प करेगी आपकी। बस आपका जीएस वाला सेक्शन रहेगा जिसकी तैयारी हम आपको अच्छे से कराएंगे, मुख्य विषय की भी करा देंगे। जल्दी से ये नोटिफिकेशन रिलीज़ होगा और ये नोटिफिकेशन जो रिलीज़ होगा, अभी तक जो आयोग है यूपीपीएससी, हमने बताया था आपको, वो अभी जो इस, इस वर्ष का जो कैलेंडर है आपका 2023 का, इसका वेट हो रहा है। सभी अभ्यर्थी या जो भी देखेंगे वेबसाइट पर रिलीज़ होगा, जैसे ही वो कैलेंडर आपको हम ज़रूर डिस्कस करेंगे, उसी में बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि LT Grade के पद भी उसमें शामिल होंगे और खंड शिक्षा अधिकारी के पद भी उसमें शामिल करके भर्ती परीक्षा की जो है तारीखें उसमें निर्धारित हो सकती हैं आपके लिए। दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा भी अभ्यर्थन वापसी के लिए आवेदन मांगे गए हैं। अब ये क्या मसला है इस पर भी बात कर लेते हैं। अभी आपने देखा पीसीएस 2021 का रिजल्ट अनाउंस हुआ है, तो जो लोग पीसीएस में सेलेक्ट हुए हैं और आरओ एआरओ के पद पर भी वो सेलेक्ट हुए हैं तो वो आरओ एआरओ से अपना अभ्यर्थन जो है वापस ले सकते हैं ताकि सीट खराब ना हो। हाँ। अभ्यर्थियों की मांग पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने समीक्षा अधिकारी आरओ और सहायक समीक्षा अधिकारी एआरओ परीक्षा 2021 में शामिल अभ्यर्थियों के अभ्यर्थन वापसी के लिए आवेदन मांगे हैं। आयोग की ओर से शनिवार को इस बाबत विज्ञप्ति जारी कर दी गई कि आवेदन की अंतिम तिथि एक नवंबर है। परीक्षा नियंत्रक अजय कुमार तिवारी के अनुसार आर ओ ए आर ओ परीक्षा 2021 में शामिल जो अभ्यर्थी किसी अन्य पद पर चयनित हो चुके हैं और आर ओ ए आर ओ में इस परीक्षा में वो अपना अभ्यर्थन नहीं रखना चाहते हैं तो अपना अभ्यर्थन निरस्त करने के लिए रजिस्टर्ड ईमेल आईडी ये दी गई है, ठीक है। इस पर जो है, इस आईडी पर एक नवंबर तक अपना प्रार्थना पत्र भेज सकते हैं। प्रार्थना पत्र में अपने अभ्यर्थन निरस्तीकरण के बारे में स्पष्ट कारणों का उल्लेख करना होगा कि इस परीक्षा में आप अभ्यर्थन वापस क्यों ले रहे हैं, किस परीक्षा में आपका सिलेक्शन हुआ है। आयोग ने 19 अक्टूबर को पीसीएस 2021 का अंतिम परिणाम जारी किया। इसमें चयनित कई अभ्यर्थियों ने आर ओ ए आर ओ की परीक्षा भी दी थी और आर ओ ए आर ओ के तीन सौ चौवन पदों पर भर्ती के लिए प्रारंभिक और मुख्य परीक्षा के बाद टाइप टेस्ट भी हो चुका है। आयोग जल्दी इस भर्ती का अंतिम परिणाम भी जारी करने वाला है। तो अभ्यर्थन वापसी के मामले में अभ्यर्थी ने आयोग के अध्यक्ष को दर्जनों ईमेल भेजे थे। पत्र में अभ्यर्थियों ने कहा था कि अगर दूसरी परीक्षाओं में उच्च पदों पर चयनित अभ्यर्थी आर ओ ए आर ओ में अपना अभ्यर्थन वापसी ले लेते हैं तो अंतिम सूची में जो ज़रूरतमंद कैंडिडेट हैं उनको भी मौका मिल जाएगा। अभ्य अध्यक्ष से ये मांग की गई और इसके लिए ये प्रोसेस पूरी चलाई गई है। एक नवंबर तक लास्ट डेट रहेगी इसमें। तो यूपीपीएससी ने जारी की विज्ञप्ति कि एक नवंबर तक आवेदन लिए जाएंगे अभ्यर्थन वापसी के लिए। तो अभी दिवाली का समय है, मैं पहले ही आपको दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं दे देता हूं। बहुत बहुत मुबारक आपको, बहुत सारी शुभकामनाएं दिवाली की। बहुत अच्छे से ये दिवाली आपकी बीते। उसके बाद में हम इन परीक्षाओं की तैयारी में आपके लिए जुटेंगे। चैनल के ऊपर हमने जैसे आपसे पिछले वीडियो में भी बताया था कि प्रॉपर टीम के साथ जो है वो क्लासेस आपको प्रोवाइड कराएंगे, प्रॉपर प्रैक्टिस आपकी करवाएंगे। चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much. Video को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा।